और हमेशा की तरह क्लास की शुरुआत, जल्दी से क्लास में आइए, कॉपी पेन लेकर बैठिए और आज हम लोग नवपाषाण काल का पार्ट टू डिस्कस करने जा रहे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है आपने नवपाषाण काल में जो मैंने पहला लेक्चर आपसे लिया था, जिसमें मैंने बुर्जहोम तक आपसे बहुत सारी बातें डिस्कस की थी, आपने नोट्स मेंटेन किया होगा और अच्छे से चीज़ों को रिवाइज़ किया होगा। नवपाषाण काल से जुड़ी हुई एक ही तथ्य से बहुत सारी सूचनाएँ मैंने आपको एक जगह कलेक्शन में दी थी और इसीलिए मैंने पहला लेक्चर वहीं पर रोक दिया था ताकि आप चीज़ों को, सूचनाओं को डाइजेस्ट कर पाइए, उनको दिमाग में बिठा पाइए। परीक्षा तक आपको ये सारी बातें याद रखनी है। तो जल्दी से क्लास में आइए और इस लेक्चर को आप चाहें तो अपने मित्रों से शेयर कर लीजिए, कम से कम लाइक कर दीजिए। अगर बहुत सारी बातें आपको अगर अच्छी लगती हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और शुरुआत होती है आज के लेक्चर नवपाषाण काल पार्ट टू की। हमेशा की तरह क्लास की शुरुआत, और आप जैसा कि देख पा रहे हैं नवपाषाण काल का पार्ट टू। ये क्लास आपके लिए तभी बेनिफिशियल हो पाएगी जब आप इसका पार्ट वन देख पाएंगे। उसको पहले देख लीजिए, फिर इसको आगे कंटिन्यू करिएगा इस क्लास को। और अगर नहीं देखा है तो पहले इस क्लास को देख लीजिए, फिर बाद में उसको देख लीजिएगा, लेकिन देखिएगा ज़रूर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक आपको दे दिया है। तो फिलहाल अगला हमारा स्थल है नवपाषाण काल का, और वो है गुफकराल। कहाँ पर है? कश्मीर में है। और फिर एक बात है, गुफकराल का अर्थ क्या है? कुम्हार की गुफा। गुफकराल का अर्थ क्या है? और इसका अर्थ है कुम्हार की गुफा। ध्यान रखिएगा, एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, और बातें तो मैं डिस्कस कर रहा हूं, इस बात को मैंने डिस्कस किया था कि गुफकराल से हमारे पास दो कक्षीय गर्तावासों के साक्ष्य हैं। नवपाषाण काल में मैंने आपसे चार स्थल डिस्कस किए थे जहां पे गर्तावासों के साक्ष्य हैं। कश्मीर में दो स्थल आपको याद हो जाने चाहिए, एक बुर्जहोम और दूसरा गुफकराल। बुर्जहोम के गर्तावासों में सीढ़ियां बनी हुई मिली हैं, एक बात। दूसरी बात यह है कि गुफकराल से हमारे पास दो कक्षीय गर्तावास हैं, टू चैम्बर्ड ड्वेलिंग पिट्स के साक्ष्य हमें कहाँ से मिलते हैं? गुफकराल से मिलते हैं। पहली बात तो गुफकराल किस लिए और इम्पॉर्टेंट है, वो ये कि यहाँ के लोग कृषि और पशुपालन दोनों करते थे। गेहूं और जौ की खेती के साक्ष्य हमें मिलते हैं। अब ध्यान रखना, गेहूं, जौ और कपास की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से है? तो आपको याद होगा मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, और वो स्थल है मेहरगढ़। अब यहाँ पर कश्मीर में ध्यान दीजिएगा सिलबट्टे के साक्ष्य भी हैं और ये स्थल है गुफकराल। और अगर आपसे ये कहता है कि हड़प्पा सभ्यता में, कांस्य काल में हड़प्पा सभ्यता में सिलबट्टे के साक्ष्य कहाँ से हैं, कोई बताएगा क्या? हड़प्पा सभ्यता में एक सिलबट्टा मिला है, तो वो स्थल है मोहनजोदड़ो। जोड़ दिया मैंने सारी चीजों को। नवपाषाण काल में हमारे पास सिलबट्टे के साक्ष्य कहाँ से हैं? गुफकराल। एक विशेष बात यह है कि अक्सर करके मैंने कुछ टर्म्स इंग्लिश में भी ब्रैकेट में लिख दिए हैं। एक आध बार कभी कभार हो सकता है ऐसे प्रश्न भी आ जाएं कि जिसमें केवल इंग्लिश टर्म ही दिया हो, तो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों टर्म्स अच्छे से पता होने चाहिए। ठीक है, तो वो सिलबट्टा और नवपाषाण काल में गुफकराल है और हड़प्पा सभ्यता में वो मोहनजोदड़ो है। अब देखो कोल्डेवा। कोल्डेवा तो विशेष तौर पे इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक आप इसको चावल की खेती के साक्ष्य के रूप में जानते थे, और अब चावल की खेती का जो प्राचीनतम प्रमाण है वो लहुरा देवा हो गया है। साढ़े आठ हजार वर्ष पुराना है। कोल्डेवा का साढ़े छः हजार ईसा पूर्व के आसपास पुराना है। तो फिलहाल आप देखिएगा बेलन नदी घाटी के बाएं तट पर है, प्रयागराज में है, मेजा तहसील में है। उत्खननकर्ता इलाहाबाद विश्वविद्यालय के professor doctor G R Sharma sir, याद रहेगा। यहां से हमें चावल की खेती का प्रमाण मिला है। क्लियर है? 6500 ईसा पूर्व के आसपास का है। तो अब ये बात डाउट में नहीं रहनी चाहिए। रिमार्क में विशेष तौर पर लिखा है कि नवीनतम शोधों में विश्व में चावल की खेती का प्राचीनतम प्रमाण हमेशा अब संत कबीर नगर लहुरा देवा को चुनिएगा, हमेशा, जो लगभग साढ़े आठ हजार वर्ष ईसा पूर्व के आसपास का है। ठीक है, अब चावल और कृषि दोनों का प्राचीनतम प्रमाण आप लहुरा देवा को चुनेंगे, गलती नहीं करेंगे। चावल से जुड़े हुए कुछ साक्ष्य मैंने और आपके लिए सुविधाजनक ढंग से जुटा दिए हैं एक जगह पर, गलती ना हो। वन्य चावल का तो आप पढ़ चुके हैं एक बार, बताइए मुझे, वन्य चावल का प्राचीनतम प्रमाण चौपानी मांडो है, याद आया?
वन्य चावल का प्राचीनतम प्रमाण। और चोपानी मांडो से विश्व के प्राचीनतम हस्तनिर्मित मृदभांड, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व के प्राचीनतम हस्तनिर्मित मृदभांड कहाँ से मिले हैं? चोपानी मांडो से मिलते हैं। और बहुत सारे छात्रों ने इसको नोट भी किया होगा, पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था मैंने, आपको दोबारा से रिमाइंड करा रहा हूँ। तो चोपानी मांडो वन्य चावल का प्रमाण और हस्तनिर्मित मृदभांडों का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से है? तो वो चोपानी मांडो है। फिर ध्यान दीजिएगा अगला रिमार्क क्या कह रहा है, मध्य प्रदेश की सोन नदी घाटी में स्थित स्थल है कुंझुन। कुंझुन और कृषिजन्य चावल के साक्ष्य एवं वन्य चावल के साक्ष्य प्रमाण मिलते हैं हमको, कहाँ से? कुंझुन से भी मिले हैं। अब एक बड़ी बात है, एक स्थल हमारे पास उड़ीसा में बैदीपुर भी है, नवपाषाणकालीन स्थल, इसको भी याद रखिए। उड़ीसा का एक स्थल है हमारे पास बैदीपुर, नवपाषाण काल का है, वहाँ से भी हमारे पास चावल का प्रमाण मिला। अगर वो कहता उड़ीसा में कौन सा स्थल है तो बैदीपुर है। ताम्रपाषाण काल में हमारे पास चावल के साक्ष्य कहाँ से हैं? इनाम गांव और आहाड़ से चावल मिला है। ताम्रपाषाण काल में ये दो ही स्थल हैं, ये बात भी क्लियर हो रही है। फिर आगे आता है, ये बताइए हड़प्पा सभ्यता में हमारे पास चावल के प्रमाण कहाँ से हैं? तो हड़प्पा सभ्यता में चावल के प्रमाण हमारे पास रंगपुर से धान की भूसी मिलती है और चावल के दाने हमारे पास लोथल से हैं। ये बात आपको क्लियर रहनी चाहिए, ठीक है। लोथल से चावल के दाने। तो अब ये, ये सारे प्रश्न चूंकि पूछे गए हैं और इतनी बार पूछे गए हैं कि अब इन प्रश्नों के अगर गलत होने की संभावना रह जाती है तो आपका सिलेक्शन बाधित हो सकता है। ईश्वर न करे ऐसी घटना घटे। आप इन सूचनाओं को बहुत अच्छे से याद रखिए। फिर कह रहा है उत्तर वैदिक काल में चावल के प्रमाण, तो वो हस्तिनापुर से मिलते हैं। तो मैंने आपको नवपाषाण काल से लेकर के ताम्रपाषाण काल, हड़प्पा सभ्यता और उत्तर वैदिक काल तक चावल के प्रमाण एक साथ कलेक्ट कर दिए हैं। मुझे उम्मीद है आप इसको अच्छे से तैयार करेंगे। और अब अगर एक प्रश्न ऐसे आ रहा है कि प्राचीनतम नवपाषाणकालीन स्थल कौन सा है, तो जवाब है मेहरगढ़। वो कह रहा है मेहगढ़ा और कोल्डेवा की बात आ रही है, तो ये देश के प्राचीनतम गांव हैं। अगर ये कहता है कि देश के प्राचीनतम गांव कौन से हैं तो वो मेहगड़ा और कोलडेवा हैं। प्राचीनतम नवपाषाण कालीन स्थल कौन सा है? तो जवाब है मेहरगढ़। ठीक है, और अब अगला स्थल है नवपाषाण काल का और वो है मेहगड़ा। जौ की खेती के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, विशालतम पशुबाड़ा मिला है हमें। ये, ये बात भी हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस की थी और ये ऐसा दिखाई पड़ता है कि एक सामूहिक पशुपालन के संकेत हमें कहाँ से मिलते हैं, एक विशालतम पशुबाड़ा कहाँ से मिलता है, या फिर हमारे पास सामूहिक पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से हैं, तो जवाब है मेहगढ़ा। याद रखिएगा। और अगले पॉइंट्स को देखिए और फिर से बात आ रही है चोपानी मांडो की। तो अब चोपानी मांडो से हम बहुत बार इस सूचना को डिस्कस कर चुके हैं, तो ये अभी भी बताया, फिर भी इस लेक्चर में दो तीन बार ये बात आ गई, विश्व के प्राचीनतम मृदभांड कहाँ से मिलते हैं, तो ये आपके पास चोपानी मांडो है। वन्य चावल का प्रमाण कहाँ से मिला है, तो ये भी हमारे पास चोपानी मांडो है। और अब फाइनली पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल तक के तीनों चरणों का अनुक्रम मिलता है, एक कंटिन्यूटी मिलती है हमारे पास। लेकिन आपके लिए ये दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है, वन्य चावल का प्रमाण और हस्तनिर्मित मृदभांड कहाँ से है, तो वो है चोपानी मांडो। और अब चिरांद, और चिरांद के लिए अभी जो बात मैंने आपसे डिस्कस की कि सर्वाधिक अस्थि उपकरण बहुतायत संख्या में कहाँ से मिले हैं, तो चिरांद से मिले हैं। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। और लोकेशन आप इसकी याद रखिएगा, चिरांद की सारण जिले में है। लोकेशन भी पूछी गई है, आप देखिए नवपाषाण काल में हमें चिरांद से हिरण श्रृंगों की मालाएं, हिरण श्रृंगों की मालाएं मतलब हिरण की सींग, उपकरण एवं विविध प्रकार के अस्थि निर्मित उपकरण बहुतायत संख्या में मिलते हैं। चिरांद याद रहेगा, सर्वाधिक संख्या में अस्थि निर्मित उपकरण। ठीक है, आगे देखिए, ताम्रपाषाण काल में हमें अग्निकांड के साक्ष्य नवदा टोली से मिले हैं। इसको आप एक अलग रेफरेंस के तौर पे याद रखिएगा। ताम्रपाषाण काल जब हम लोग पढ़ेंगे तब ये सारी बातें वहाँ पे पुनः डिस्कस हो जाएंगी। और अभी हम लोग चिरांद पर ही रहें। अभी इस बात को फिर से डिस्कस किया था मैंने रिमार्क में, चिरांद को भोजन बनाने का केंद्र, सार्वजनिक भोजन बनाने का केंद्र। दो बातें मैंने अभी साथ में डिस्कस करी हैं कि सामूहिक भोजन बनाने का केंद्र कहाँ है, चिरांद है। सामूहिक भोज उत्सव के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, वो भी मैंने आपको बताया। तो ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि अधिकांश घरों में विशेष प्रकार के चूल्हे समूह में मिलते हैं। तो ये लगता है चिरांद सार्वजनिक भोजन बनाने का केंद्र था। सामूहिक भोज उत्सव बुधियाल है कर्नाटक में, जहाँ पे बहुत सारे लोग एक साथ बैठे होंगे, खाना खाया होगा। तो ये दो बातें बुधियाल और चिरांद विशेष तौर पे याद रखिएगा। और अब हम लोग उड़ीसा के कुछ स्थलों के बारे में बात करते हैं। आपको ध्यान देना चाहिए, जो स्थल है सामने लिखा हुआ है, कुचाई है, बैदीपुर है। बैदीपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, सुलभडीही है, है ना। अब ध्यान देना, उड़ीसा में खोजा गया एक ऐसा स्थल जो खोजा गया पहला स्थल कौन सा है, तो वो है बैदीपुर। ऐसा है ना, इस तरह के प्रश्न भी आए हैं कि पहला खोजा गया स्थल कौन सा है, पहला उत्खनित स्थल कौन सा है। तो फिलहाल आप बैदीपुर को ये याद रखिए कि उड़ीसा में खोजा गया पहला नवपाषाणकालीन स्थल बैदीपुर है और नवपाषाण काल में हमारे पास चावल के साक्ष्य उड़ीसा के बैदीपुर से हैं। चावल के साक्ष्यों को मैंने पिछले लेक्चर में भी कवर किया है, आज के लेक्चर में भी कवर कर रहा हूँ, मध्य पाषाण काल पढ़ाते समय भी कवर किया है, ठीक है ना। इसे खोजा किसने था बैदीपुर को, तो वो है पी आचार्य सर। आगे बात आती है कि उड़ीसा में उत्खनित पहला स्थल नवपाषाण काल का स्थल कौन सा है, तो वो है कुचाई। कुचाई पूछा गया है और मैं याद कर पा रहा हूं इस प्रश्न को यूपीएससी ने सबसे पहले पूछा है। उड़ीसा में पहला उत्खनित नवपाषाणकालीन स्थल कौन सा है, तो वो है कुचाई। खोजा गया कौन सा है, तो वो है बैदीपुर। और मैंने आपसे बताया कि कुचाई और पॉलिशदार प्रस्तर कुल्हाड़ियां, ये प्रश्न यूपीएससी ने पूछा है, ठीक है। और एक विशेष मृदभांड हमें मिला है कुचाई से, फिंगर ट्रिप वाले मृदभांड मिलते हैं, उंगलियों से उसमें दबा के निशान बनाए गए हैं। जब मृदभांड वो गीले रहे हों तो उसमें उंगलियों की छाप दबा दबा के डिज़ाइन बनाए गए हैं। तो ऐसे कुचाई से हमें उंगली की छाप, फिंगर टिप वाले मृदभांड कहाँ से मिलते हैं, तो वो उड़ीसा का स्थल है कुचाई। और अब हम लोग आते हैं दक्षिण भारत में नवपाषाण काल। काफ़ी लंबा लेक्चर हो रहा है, इसीलिए मैंने इस लेक्चर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया ताकि आप तथ्यों को, कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे ढंग से आत्मसात कर पाएँ, है ना। तो अब देखो, दक्षिण भारत से ही नवपाषाणकालीन ओपदार पॉलिशदार पाषाण उपकरण सर्वप्रथम 1842 में कर्नाटक प्रांत में, कई बार ये बात आ गई है, लिंग सुगूर स्थल से, ठीक है, और किसने खोजा था? एम एच कृष्णा सर ने, है ना। ये पूछा जाता है कि भारत में पहला नवपाषाणकालीन पॉलिशदार उपकरण किन्होंने खोजा, तो वो है एम एच कृष्णा सर। कहाँ से खोजा है? कर्नाटक में लिंग सुगूर स्थल से खोजा है। और कब खोजा है? 1842 में खोजा है। और यही प्रश्न अगर उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आता है तो उत्तर प्रदेश में नवपाषाणकालीन उपकरणों को खोजने का श्रेय ली मैसूरियर को है। मुझे उम्मीद है ये बात आपको याद रहेगी। और अब ध्यान रखना, दक्षिण भारत में प्रथम नवपाषाणकालीन स्थल जो पहली बार खोजा गया, दक्षिण भारत में पहली बार खोजा गया नवपाषाणकालीन स्थल है ब्रह्मगिरी। सही है? मुझे बताइए, याद रहेगा। दक्षिण भारत में खोजा गया नवपाषाणकालीन स्थल कर्नाटक का स्थल ब्रह्मगिरी है। 1947 में मॉर्टिमर व्हीलर के द्वारा किए गए ब्रह्मगिरी के उत्खनन के पूर्व हमें दक्षिण भारत की नवपाषाणकालीन संस्कृतियों के संबंध में तथा उनके काल क्रम आदि के विषय में कोई निश्चित जानकारी नहीं थी। ब्रह्मगिरी का उत्खनन किन्होंने करवाया, ये बात याद रखिएगा, मॉर्टिमर व्हीलर हैं। और यहीं से हमें पता चलता है कि दक्षिण भारत में भी कुछ नवपाषाणिक संस्कृतियों के हमारे पास साक्ष्य हैं, क्योंकि 1947 के पहले, इसके उत्खनन के पहले हमारे पास इस संदर्भ में कुछ विशेष जानकारियां उपलब्ध नहीं थीं। और एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात यह है, वो मॉर्टिमर व्हीलर हैं जिन्होंने दक्षिण भारत की नवपाषाणिक संस्कृति को दक्षिण पूर्व एशिया से अनुप्रेरित या प्रभावित माना। अगर ये प्रश्न आता है कि दक्षिण भारत की नवपाषाणिक संस्कृतियों को दक्षिण पूर्व एशिया से प्रभावित मानने वाले कौन विद्वान हैं, तो उनका नाम है मॉर्टिमर व्हीलर। तो एक विशेष बात है, दक्षिण भारत में पहली बार खोजा गया नवपाषाणकालीन स्थल है ब्रह्मगिरी। ठीक है, और दक्षिण भारत में जो नवपाषाणकालीन स्थलों में विशेष बात आती है, वहाँ के राख के टीले, ऐश माउंट्स।
ये क्या हैं? ये अक्सर करके यहाँ से भी एक प्रश्न आया है, तो ध्यान दीजिएगा। दक्षिण भारत के नवपाषाणिक स्थलों की प्रमुख विशेषता यहाँ से पाए गए राख के टीले या राख के ढेर हैं, जो मवेशी रखने वालों की बस्तियों के अवशेष के संकेतक हैं। जो पशु पालते थे, बहुत सारी संख्या में पशुओं को पालते थे, उनके संकेत देते हैं। ठीक है, अब ये कह रहा है कि दक्षिण भारत में राख के टीलों का उत्खनन सर्वप्रथम किसने कराया? तो उनका नाम है टीजे न्यूबोल्ड। कहाँ पे कराया? कुपगल में कराया। कुपगल एक स्थल है कर्नाटक में। तो दक्षिण भारत में राख के टीलों का उत्खनन सर्वप्रथम किसने कराया? तो उनका नाम है टीजे बोल्ड। बेसिकली ये जो राख के टीले हैं ना, ये उन पशुपालकों के केंद्र हैं जो वहाँ से जाने के पहले पशुओं के गोबर को इकट्ठा करके उसमें आग लगा देते थे, ताकि फिर अगर कभी लौटें तो वहाँ पर फिर से वो पशुओं के लिए रुका जा सके। तो ये राख के टेल, राख के जो टीले हैं, ये उन पशुओं के गोबर की राख हैं। सर्वप्रथम उत्खनन टीजे बोल्ड। क्लियर? अब देखिए, जबकि रॉबर्ट ब्रुसफुट नाम देखिए आ रहा है, रॉबर्ट ब्रुसफुट का नाम भारतीय प्रागैतिहासिक काल के जनक रॉबर्ट ब्रुसफुट, नाम याद रखिएगा इनका। इन्होंने दक्षिण भारत के राख के टीलों का संबंध नवपाषाण काल से जोड़ा और राख के टीलों की सहायता से पशुपालन की पुष्टि की। देखिए मैंने बताया आपको, यही बात मैंने आपको बताई। तो उत्खनन किन्होंने कराया? टीजे बोल्ड। पशुपालन के साथ संबंध जोड़ने वाले रॉबर्ट ब्रुसफुट। ठीक है, आंध्र प्रदेश के दो स्थल हैं, कुडातिनी और उतनूर। विशालतम राख के टीले मिलते हैं यहां से, नोट कर पा रहे हैं, विशालतम राख के टीले मिलते हैं। उतनूर का राख का टीला आयताकार घेरेबंदी के रूप में है, जिसे पुरातत्वविद गौशाला के रूप में परिभाषित करते हैं। फिलहाल आपको ये ध्यान रखना चाहिए, कुडातिनी और उतनूर से हमें विशालतम राख के टीले मिले हैं। फिलहाल आगे ध्यान रखिएगा, पिकलीहल कर्नाटक का एक स्थल है, प्रचुर संख्या में राख के ढेर और आवास गृह मिले हैं। बहुत सारे संख्या में राख के टीले या राख के ढेर कहाँ से मिलते हैं? तो वो स्थल है पिकलीहल, जहाँ से हमें राख के टीले मिलते हैं। वो प्रमुख स्थल कौन-कौन से हैं? ऐसे प्रमुख स्थल जहाँ से हमें राख के टीले मिलते हैं, कुपगल है, संगनकल्लू, बुधियाल, पिकलीहल।
क्लियर? ध्यान रहेगा, इन चार स्थलों का नाम याद रखिए। और फाइनली हम लोग आगे देखते हैं कुछ विशेष स्थलों में दक्षिण भारत के। तो अभी मैंने आपको बताया दक्षिण भारत में खोजा गया पहला नवपाषाणकालीन स्थल ब्रह्मगिरी है। खोजा गया कौन सा है? ब्रह्मगिरी है। कर्नाटक का सर्वाधिक महत्वपूर्ण नवपाषाणकालीन स्थल कौन सा है? पिकलीहल है। और अन्य स्थलों में संगनकल्लू, कुपगल, कोडेगल, वाडगल इत्यादि प्रमुख हैं। तो आपको यहाँ पर दो बातें याद रखनी चाहिए। दक्षिण भारत में खोजा गया पहला नवपाषाणकालीन स्थल ब्रह्मगिरी कर्नाटक, और कर्नाटक में खोजा गया सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो नवपाषाणकालीन स्थल है वो है पिकलीहल। पिकलीहल के बारे में विशेष जानकारियां हैं। सर्वाधिक महत्वपूर्ण नवपाषाणकालीन स्थल है पिकलीहल। यहाँ के निवासी पशुपालक थे और जो बात मैंने अभी डिस्कस की आपसे कि ये मौसमी शिविरों में रहते थे एवं जानवरों के बाड़ों में गोबर एकत्र करके आग लगा देते थे ताकि अगले मौसम में फिर से शिविर लगाए जा सकें। मैंने आपसे बताया था वो जो राख के ढेर हैं वो बेसिकली पशुओं के गोबर की राख हैं, वो बहुत इकट्ठा करके और आग लगा देते थे उसमें। तो वो कह रहे हैं कि जानवरों के बाड़ों में गोबर एकत्र करके आग लगा देते थे ताकि अगले मौसम में फिर से शिविर लगाए जा सकें। और पिकलीहल से हमें प्रचुर संख्या में राख के ढेर और निवास गृह दोनों मिलते हैं। और एक बड़ी बात है पिकलीहल से विशेष बात क्या है? पिकलीहल से हमें वृत्ताकार झोपड़ियों के फर्श, वृत्ताकार झोपड़ियां, वृत्ताकार झोपड़ियों के फर्श और कुबड़ वाले सांड की एक मृणमूर्ति। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुबड़ वाले सांड की मृणमूर्ति दक्षिण भारत में कहाँ से मिली है। तो कुबड़ वाले सांड की मृणमूर्ति दक्षिण भारत में हमारे पास पिकलीहल से है। ठीक है। और अब बुदिहाल, बुदिहाल बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्खननकर्ता के पद्मैया। बुदिहाल के उत्खननकर्ता कौन है? के पद्मैया है। बुदिहाल के उत्खनन से ही हमें पता चलता है कि राख के टीले बस्ती के अंग होते थे।
बुधियाल के उत्खनन से ही हमें पता चलता है कि राख के टीले बस्ती के अंग होते थे। जो भी पशुपालकों के केंद्र होते थे वो बस्ती के अंग होते थे। और बुधियाल से आवासीय भूमि के बीच में बूचड़ खाना मिला है। ये बात कई बार डिस्कस हो गई है। बूचड़ खाने कहाँ कहाँ से मिले हैं, ये बात मैंने आपको कई बार डिस्कस की है। एक बार फिर से आपको मैं रिवाइज करा देता हूँ कहाँ कहाँ पे हमारे पास बूचड़ खाने के साक्ष्य हैं। तो एक तो ये पता चल रहा है आपको बुधियाल है ही स्लॉटर हाउस। मध्य पाषाण काल में बूचड़ खाने के साक्ष्य दो स्थल हैं, एक बागोर है और दूसरा महदहा है। मध्य पाषाण काल में बूचड़ खाने के साक्ष्य बागोर और महदहा। पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य मध्य पाषाण काल में बागोर एवं आदमगढ़। क्लियर? कई बार रिपीट हो रही है बात। ताम्र पाषाण काल में बूचड़ खाने का साक्ष्य कहाँ से है? दैमाबाद से है। कितनी बार रिपीट हो गया ये सारी बातें। और ये सारे प्रश्न अगर अब परीक्षा में पूछे जाते हैं तो प्लीज़ इन प्रश्नों पर विशेष नज़र रखिएगा। विशालतम पशुबाड़ा मैगड़ा से मिला है, उत्तर भारत की बात हो रही है। विशालतम पशुबाड़ा मैगड़ा से मिला है। बुधियाल फिर एक इंपॉर्टेंट है, अभी कई बार ये बात हो गई। कम्युनिटी फेस्टिंग सामूहिक भोज उत्सव के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? बुधियाल से मिले हैं। और बुधियाल इस मामले में भी इंपॉर्टेंट है कि पॉलिशदार पाषाण उपकरण प्राप्त होते हैं। मुझे उम्मीद है मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा नहीं है, आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे और चीज़ों को नोट डाउन कर पा रहे होंगे। और अब मुझे लगता है इसके बाद आपकी सारी जो परेशानी है, आपके सारे कंफ्यूजन हैं वो क्लियर हो गए होंगे। आगे इसके अलावा भी अगर कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझे भेजिएगा, हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे। उतनूर आंध्र प्रदेश, नवपाषाण काल, कपड़े बुनने और सिलने की जानकारी प्राप्त होती है। और पय्यमपल्ली से हमें मनके बनाए जाने की प्राचीनतम जानकारी मिलती है। बहुत इंपॉर्टेंट है मनके। नवपाषाण काल में मनके बनाए जाने का केंद्र पय्यमपल्ली। हड़प्पा सभ्यता में, हड़प्पा सभ्यता में मुझे बताइए मनके बनाने का निर्माण केंद्र, तो वो दो स्थल हैं, लोथल है एक, तो दूसरा स्थल भी बताइए।
और आप याद कर पा रहे होंगे, बड़े कॉमन प्रश्न हैं और ये जवाब है चन्हूदड़ो। हड़प्पा सभ्यता में मनका बनाने का केंद्र कहाँ है? तो वो लोथल और चन्हूदड़ो। नवपाषाण काल में दक्षिण भारत में मनके बनाए जाने की प्राचीनतम जानकारी कहाँ से मिलती है? तो वो है पयमपल्ली। तो आज का लेक्चर नवपाषाण काल समाप्त करने की उद्घोषणा कर रहा हूँ। सारे महत्वपूर्ण टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं, सारी महत्वपूर्ण सूचनाएं मैंने कवर की हैं और मुझे उम्मीद है अगर आप इस टॉपिक को पूरा अच्छे से तैयार करते हैं तो कहीं पर कोई गलती होने की संभावना नहीं है। इस टॉपिक से एक या दो प्रश्न, अधिकतम तीन प्रश्न ही पूछे जा सकते हैं। और अगला टॉपिक हमारा ताम्रपाषाण काल या इस टॉपिक से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों पे डिस्कशन हो सकता है। तो फिलहाल आप वेट करिए और अगला टॉपिक क्या पढ़ना चाहते हैं, कुछ आपकी जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं वो मुझसे शेयर करिए। व्हाट्सएप पर नंबर दिए हुए हैं और अगले लेक्चर में हम लोग जब तक मिलते हैं तब तक आप इसको तैयार करिए और मुझे इजाज़त दीजिए। धन्यवाद।